ओम शांति। आज की तारीख है 30 दिसंबर 2023। आज के अव्यक्त इशारे। कर्मातीत अर्थात देह के बंधन से भी मुक्त। कर्म कर रहे हैं लेकिन कर्मों का खाता नहीं बन रहा है। बिल्कुल न्यारे रहेंगे, कोई अटैचमेंट नहीं। कर्म करने वाला अलग और कर्म अलग है। इस अवस्था में जास्ती बुद्धि चलाने की भी आवश्यकता नहीं है। संकल्प उठा और जो होना है वही होगा। ये है आज का अव्यक्त इशारा का पॉइंट। इसे बहुत गहराई से चिंतन से गहराई से चिंतन करेंगे तो आंसर बहुत सुंदर आएगा कि बाबा आज हम सभी बच्चों को बताए हैं कर्मातीत का अर्थ क्या होता है, हम कर्मातीत अवस्था की प्राप्ति कैसे कर सकेंगे। बाबा कहते हैं कर्मातीत अर्थात देह के बंधन से भी मुक्त, इस शरीर के बंधन से भी मुक्त, अर्थात शरीर का बंधन अर्थात जो पांच तत्वों का शरीर है, <clears throat> पांचों तत्व भी शरीर की प्रकृति हमें अपनी ओर आकर्षित ना करें, प्रभावित ना करें। शरीर देह के बंधन से भी मुक्त। इस देह को जो कुछ भी देखने के लिए, बोलने के लिए, सुनने के लिए, सोचने के लिए, कर्म करने के लिए जो भी आवश्यकता है, केवल बाबा के श्रीमत अनुसार ही देखना, बोलना, सोचना, समझना और करना हो। श्रीमत प्रमाण जो भी कर्म हम इस देह के द्वारा करते हैं, तब कहेंगे देह के बंधन से मुक्त आत्मा। आगे बाबा कहते कर्म कर रहे हैं लेकिन कर्मों का खाता नहीं बन रहा है। बिल्कुल डिटैच होकर के श्रीमत प्रमाण हम यदि कर्म करते हैं तो हमारा कर्मों का कोई भी खाता नहीं बनेगा। अर्थात उस कर्म को चुकतू करने के लिए फिर हमें उस आत्मा के हिसाब किताब में नहीं आना होगा। इतना डिटैच होकर के हमें कर्म करना होगा।
बिल्कुल न्यारे रहेंगे। कर्म किया और बिल्कुल न्यारा, माना कोई भी उसका खाता नहीं बना, कोई अटैचमेंट नहीं होगी। कोई भी कर्म हम कर रहे हैं लेकिन आसक्ति से नहीं, लगाव से नहीं, प्रभाव से नहीं, झुकाव से नहीं, बिल्कुल डिटैच होकर के हम कर्म कर रहे हैं, न्यारे बन करके हम कर्म कर रहे हैं। ऐसा कर्म करने वाले बाबा कहते कर्मातीत अवस्था की प्राप्ति करेंगे। कर्म करने वाला, आगे बाबा कहते कर्म करने वाला अलग और कर्म बिल्कुल अलग हो। जैसे हम आत्मा अलग है, शरीर अलग है, ऐसे ही कर्म अलग और मैं कर्म करने वाला अलग। बिल्कुल इस अवस्था में हमें कर्म करना है, सदा आत्मिक स्वरूप में स्थित होकर के हमें कर्म करना है। इस अवस्था में जास्ती बुद्धि चलाने की भी आवश्यकता नहीं है, बाबा कह रहे हैं। इस अवस्था को प्राप्त करने के लिए बहुत अटेंशन की ज़रूरत है और इस अवस्था में जास्ती बुद्धि भी चलाने की ज़रूरत नहीं, माना जास्ती संकल्प करने की भी ज़रूरत नहीं है। संकल्प उठा और जो उठा, जो होना है वही उठेगा। व्यर्थ का संकल्प हमारा बुद्धि में या और बहुत सारा संकल्प हमारा मन बुद्धि को प्रभावित नहीं कर सकता है, वही संकल्प उठेगा जो होना है। तो ये प्यारे बाबा का आज का अव्यक्त इशारा है। ओम शांति, ओम शांति।